नमस्कार, स्वागत है आपका Yogita Online Classes में। मैं हूं श्रवण कुमार सागर। आज के इस video में हम आपको NTSE exam के बारे में फुल डिटेल में बताने वाले हैं, क्योंकि बहुत सारे छात्रों को NTSE exam के बारे में नहीं पता होता है और वे rashtriya pratibha khoj pariksha यानी जिसको NTSE के नाम से हम लोग जानते हैं और एनएमएस एग्ज़ाम जो क्लास एट में होता है उसको सेम समझ लेते हैं। यहाँ तक कि एक टीचर ने भी हमसे फ़ोन करके पूछा कि सर एनएमएस एग्ज़ाम का ही नाम NTSE exam है ना, तो हमने उसको बताया कि नहीं, एनएमएस एग्ज़ाम जो है वो क्लास एट के लिए होता है। ठीक है, क्लास एट के लिए क्या होता है, एनएमएस एग्ज़ाम होता है, जिसमें कि बारह हज़ार रुपया करके छात्रवृत्ति चार साल तक मिलता है। और NTSE exam जो होता है ये क्लास टेंथ के लिए होता है। इसमें क्लास टेंथ के स्टूडेंट भाग ले सकते हैं और इसमें पास करने पर जो है दो हज़ार रुपया छात्रवृत्ति मिलता है पर मंथ। कब से कब तक सारा कुछ अभी डिटेल में बताने वाले हैं। जैसा कि आप स्क्रीन पर देख रहे होंगे तो ये 2022 का ही नोटिफिकेशन है। तो चूँकि अभी नया नोटिफिकेशन नहीं आया है तो हम इसी के आधार पर आपको NTSE के बारे में कुछ बातें बताना चाहेंगे। तो सबसे पहले यहाँ पर स्पष्ट लिखा है कक्षा 10 में अध्ययनरत विद्यार्थियों के लिए, तो इसे आप समझ सकते हैं और इसको rashtriya pratibha khoj pariksha के नाम से जाना जाता है। इसी को अंग्रेजी में नेशनल टैलेंट सर्च एग्जाम के नाम से जानते हैं और उसको शॉर्टकट में हम लोग NTSE बोलते हैं। तो ये किसके लिए होता है, क्लास टेंथ के लिए होता है। स्पष्ट हो गया वो आपको। चलिए उसके बाद कुछ बातें और है कि इसमें जो है क्लास कब पैसा कब मिलता है, कितना दिन मिलता है, चलिए उसके बारे में थोड़ा सा बता देते हैं और उसके बाद आगे आपको कुछ और बात समझाते हैं। तो देखिए यहाँ कक्षा 10 में अध्ययनरत छात्र छात्राओं के लिए है ये परीक्षा और इस योजना के अंतर्गत जो पास करते हैं उसको ग्यारहवीं से लेकर के, ठीक है, आप साइंस कॉमर्स आर्ट्स कोई भी सब्जेक्ट रखते हैं वहाँ से लेकर के पीएचडी स्तर तक आपको छात्रवृत्ति मिलती है। इसके अलावा कोई अगर व्यावसायिक पाठ्यक्रम जैसे कि इंजीनियरिंग करता है, चिकित्सा क्षेत्र में जाता है मेडिकल में, तो इन सभी में भी इसका छात्रवृत्ति योजना का लाभ मिलता है। ठीक है, यानी कि आप अगर क्लास टेंथ में इस एग्ज़ाम को पास कर लेते हैं तो आगे आप कोई भी पढ़ाई करते हैं तो उसमें आपको N N T S C scholarship का जो पैसा होता है दो हज़ार रुपया पर मंथ करके यह आपको मिलता रहता है जब तक आप पीएचडी नहीं कर लेते हैं तब तक। तो काफ़ी अच्छी योजना है। उसके बाद देखिए इसमें कक्षा दस में पढ़ने वाले कोई भी विद्यार्थी फॉर्म भर सकते हैं। ठीक है, जो भी सीबीएसई वाला भी इसमें फॉर्म भर सकता है और बिहार बोर्ड वाला भी भर सकता है, मदरसा वाला भी भर सकता है, बिहार संस्कृत शिक्षा बोर्ड के भी विद्यार्थी इसमें फॉर्म भर सकते हैं। तो यानी सभी को इसमें मौका दिया गया है। जैसा कि एनएमएस में सीबीएसई वाला नहीं भर सकता, उसमें सिर्फ बिहार के जो बिहार बोर्ड के स्टूडेंट होते हैं वही भरते हैं, लेकिन इसमें सभी को मौका दिया गया है। ठीक है, सीबीएसई वाला को भी और बिहार बोर्ड वाला को भी। चलिए उसके बाद जो है इसमें यहाँ पे कुछ अठारह वर्ष से कम उम्र होना चाहिए, तो निश्चित निश्चित रूप से जो क्लास टेंथ में पढ़ रहे होंगे उसका उम्र अठारह वर्ष से कम होगा। चलिए तो कोई नहीं है। उसके बाद है बिहार राज्य में अवस्थित होना चाहिए। अगर अगर आप बिहार से फॉर्म भरने, ये वैसे आपको बता दें कि यह भारत के सभी राज्यों में NTSE का एग्ज़ाम होता है, तो ये बिहार का नोटिफिकेशन है, तो इसलिए इसमें बिहार के बारे में लिखा है। तो आप जिस भी स्टेट में रहते हैं तो वहाँ आप इसका फॉर्म भर सकते हैं, सभी राज्यों में होता है। उसके बाद एक और जो बहुत सारे छात्रों को नहीं पता होता है और वो हमसे पूछ रहे थे कि यहाँ पे देखिए स्पष्ट लिखा है, राष्ट्रीय आयुष और मेधा छात्रवृत्ति परीक्षा यानी एनएमएस एग्जाम के तहत छात्रवृत्ति प्राप्त कर रहे छात्र छात्राएं परीक्षा में शामिल हो सकते हैं। यानी कि ये बहुत बड़ी बात है कि जो विद्यार्थी एनएमएस एग्जाम में पास कर गए हैं और छात्रवृत्ति का लाभ ले रहे हैं, वैसे छात्र भी इस परीक्षा में शामिल हो सकते हैं जो एनएमएस ऑलरेडी पास है। तो बहुत सारे छात्र जो एनएमएस का स्कॉलरशिप ले रहे हैं और चाहते हैं NTSE का तैयारी करें तो वो भी कर सकते हैं। देखिए यहाँ पर स्पष्ट नोटिफिकेशन में दिया गया है। उसके बाद बात कर लेते हैं कि इसमें जो है आपको बता दें कि इसमें परीक्षा फॉर्म भरने में कुछ शुल्क भी लगता है, डेढ़ सौ रुपया लगभग लगता है। और अगर आप एस सी एस टी से आते हैं तो पचहत्तर रुपया फॉर्म भरने में भी आपको चार्ज लगता है। उसके बाद जो है अगर बात करें कि पिछला सीट की बात करें तो 2000 सीट है पूरे इंडिया में, ठीक है। NTSE का सीट कम है, लेकिन इस बार जो 2023 का पैटर्न आया है उसमें बताया गया है कि सीट की संख्या बढ़ाई जाएगी, तो इसमें बढ़ोतरी होने की संभावना है इस बार जो एग्ज़ाम होने वाला है। चलिए उसके बाद इसमें और जो मेन चीज़ है आपको बता देते हैं। बाकी जो प्रक्रिया है वो एनएमएस की तरह ही है। जैसे एनएमएस एग्ज़ाम में आपको पता है कि इसका फॉर्म आता है, ऑनलाइन फॉर्म भरा जाता है, तो बाकी प्रक्रिया उसी तरह का है जैसे एनएमएस का, और एनएमएस के साथ ही इसका भी फॉर्म आता है। तो बहुत सारे छात्र जो तैयारी करना चाहते हैं तो उसको थोड़ा सा इसका सिलेबस के बारे में बता देते हैं कि आपको क्या-क्या पढ़ना होगा। तो जैसा कि एनएमएस एग्ज़ाम में आपको 90 प्रश्न पूछे जाते हैं सेट में और 90 मैट में, तो ठीक इसी तरह से इसमें भी आपको सेट और मैट होता है और इसमें एक सौ एक सौ प्रश्न पूछा जाता है, ठीक है। इसमें प्रश्न की संख्या थोड़ा ज़्यादा है, तो यहाँ पे आपको 120 मिनट समय यानी 2 घंटे का समय मिलता है, ठीक है। 2 घंटे का यहाँ आपको समय भी मिलता है दोनों में, दोनों पेपर में देखिए 120 मिनट 120 मिनट का आपको समय मिलता है, 100 क्वेश्चन रहता है और 120 मिनट यानी 2 घंटे का आपको टाइम दिया जाता है। सेट मैट इसमें भी एग्जाम होता है। इसमें भी पास करने के लिए आपको सामान्य के लिए यानी जनरल के लिए 40% मार्क लाना होता है और उसके बाद अनुसूचित जाति, अनुसूचित जनजाति ये सभी निःशक्त के लिए 32% मार्क लाना होता है दोनों पेपर में। तो ऐसा ही सेम प्रक्रिया है। उसके बाद बात करते हैं तो इसके लिए कोई पाठ्यक्रम निर्धारित नहीं है, लेकिन इसमें आपको पूछा जा सकता है, देखिए यहाँ रीजनिंग में आपको पूछा जाएगा तर्क, विश्लेषण, संश्लेषण, शाब्दिक और शाब्दिक से संबंधित 100 प्रश्न, यानी रीजनिंग से आपको 100 प्रश्न पूछा जाएगा। उसके बाद आपको साइंस से जो है 40 प्रश्न पूछा जाएगा। तो इसमें क्लास नाइन्थ और टेंथ के स्तर का प्रश्न रहता है। तो क्लास नाइन्थ और टेंथ के साइंस का आप अच्छी तरह से अध्ययन करें, 40 प्रश्न आपको उससे आएंगे। और उसके बाद सोशल साइंस से भी 40 प्रश्न आएंगे और गणित से 20 प्रश्न आएंगे। तो हो गया टोटल 100। तो इस तरह से होता है, 100 रीजनिंग में रहेगा। तो इस तरह से आपको इसमें परीक्षा का पैटर्न रहता है, ये सब चीज़ आपको पढ़ना होगा। साइंस, सोशल साइंस को अच्छी तरह से जितने सारे ऑब्जेक्टिव हैं उसमें क्लास नाइन्थ और टेंथ में उसको देखना होगा और उसके बाद आपको अच्छी तरह से रीजनिंग आना चाहिए, तो इसमें आप पास कर सकते हैं। इसका भी सेम पैटर्न है परीक्षा का। चलिए, ये तो 2022 का नोटिफिकेशन है, जैसे ही 2023 का नया नोटिफिकेशन आएगा तो आपके लिए वीडियो ज़रूर बनाएंगे। तो अगर आप चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा, वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और अधिक से अधिक लोगों के पास शेयर कीजिए ताकि वो भी इस परीक्षा को दें और सफलता हासिल कर सकें। साथ ही आप हमारे चैनल के माध्यम से तैयारी भी कर सकते हैं। अगर आप हमारा व्हाट्सएप ग्रुप ज्वाइन करना चाहते हैं तो वो भी कर सकते हैं, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन मिल जाएगा। अगर आप NTSE का नोट्स चाहते हैं तो आपको 101 रुपया पेड करके आप इसका नोट भी ले सकते हैं हमारे व्हाट्सएप ग्रुप के माध्यम से। तो चलिए इस video में इतना ही, मिलते हैं अगले video में। जय हिंद, जय।